नमस्कार friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है नए प्लांट्स जो मैं विंटर्स के लेकर आई हूँ। मैं जो हूँ इस बार सैपलिंग्स लेकर आई हूँ। ये सैपलिंग्स मैंने दो साल पहले ली थी। पिछले साल मैंने कुछ भी इस विंटर जो है गार्डन नहीं बनाया था, लेकिन नाना करते हुए भी मैं इस बार ले आई। इस बार भी मैं सोच रही थी ना बनाऊँ क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें मेहनत लगती है, लेकिन फिर भी मेरा मन नहीं माना और मैं फिर से बहुत सारी सैपलिंग्स ले आई हूँ। कुछ सैपलिंग आपको दिखा रही हूँ और सैपलिंग कैसे रिपोर्ट करते हैं वही सब दिखाऊंगी। मिट्टी आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि मिट्टी जो है उनकी वेल ड्रेन ही बनती है और जैसे हम हर प्लांट की मिट्टी बनाते हैं उसी तरीके से मैं मिट्टी बनाती हूँ। उसमें कुछ खास चीज़ें मैं नहीं करती हूँ। नॉर्मल जो हम मिट्टी बनाते हैं वही रेतीली मिट्टी बनाते हैं। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं।
ये जो है मैं सैपलिंग लेकर आई हूँ, दो प्लांट इसमें नेस्ट्रेशियम के हैं और नेस्ट्रेशियम मैं पहली बार लगाऊंगी, मुझे मिला ट्वेंटी रुपीज़ के हैं ये और ये अच्छे हैं। बाकी की जो है मैं सैपलिंग्स लेकर आई हूँ। ये जो आप देख रहे हैं ये डेलिया की कटिंग्स हैं, इनको मैं दस लेकर आई हूँ। बड़े वाले डेलियाज हैं ये। कहाँ लगाऊंगी, कैसे लगाऊंगी अभी उस सब का तो मुझे नहीं पता है, क्योंकि कुछ प्लांट्स की मिट्टी मैंने तैयार कर ली है और मेरे पास मिट्टी ख़त्म हो गई है और गमले भी, तो इनके लिए मुझे नया सब कुछ लाना पड़ेगा। नाना करते हुए भी मैंने बहुत सारे प्लांट ले लिए हैं फिर भी। और ये जो आप देख रहे हैं ये मिनी डेलिया है, ये कैसा निकलेगा मुझे एग्जैक्टली इसका नाम नहीं पता, छोटा वाला डेलिया कह कर दिया है। ये कैलेंडुला है, गजानिया है, ये सब मुझे छः छः रुपये के मिले हैं और बहुत ही अच्छे प्राइस में मुझे ये मिल गए हैं। आगे मैं आपको इस वीडियो में आपको लगाना भी दिखाऊंगी कि जब आप नर्सरी से छोटे प्लांट लाते हैं उनको कैसे लगाते हैं। मिट्टी देखिए, मिट्टी आपने वेल ड्रेन ही बनानी है। अभी इन वाले प्लांट्स की जैसे मेरे पास मिट्टी अगर तैयार नहीं है तो मैं इस तरीके से एक, या तो आप बड़े गमले में किसी में साइड में लगा कर रख दीजिए या इस तरीके से मिट्टी में डालकर इसमें रख दीजिए, इनका कुछ नहीं बिगड़ेगा, ये आराम से दो तीन दिन तक आराम से रह जाएंगे। फिर आप मिट्टी बना लीजिए और उसमें आराम से इनको लगा दीजिए। पर होता यही है कि आप ये लाने के पहले अपनी मिट्टी तैयार रखें। तो प्लांट मैं फ्यूशिया के भी लेकर आई हूँ, आपको पता ही है इस साल मेरा तीन साल पुराना प्लांट फ्यूशिया का मर गया, गर्मी इतनी ज़्यादा थी। तो मैं अभी दो लेकर आई हूँ, उन्होंने बोला है कि और भी प्लांट आएंगे तो मैं इसके और भी कलर लेकर आऊँगी। और ये प्लांट मुझे एक सत्तर रुपये का मिला है। इसमें एक कमी है, हालांकि ये नर्सरी पॉट है फिर भी इसमें नीचे से ड्रेनेज होल खुले नहीं है, तो आप ये चीज़ ध्यान रखें कि आपके पॉट में नीचे ड्रेनेज होल खुले ज़रूर होने चाहिए। तो ये एक मैं गुलाब लेकर आई हूँ। देखिए ये गुलाब बिल्कुल भी हेल्दी मतलब अच्छा गुलाब नहीं है। अभी का ये जो है उन्होंने अभी ग्राफ्ट किया हुआ है इसी साल का, तो आप इस चीज़ को देख कर लाइए, आप पुराना गुलाब लेकर आइए। लेकिन मुझे नहीं मिल रहा था, लेकिन मुझे इसका कलर बहुत सुंदर लग रहा था। मैं इसे आठ इंच के पॉट में शिफ्ट कर रही हूँ। गुलाब को कैसे शिफ्ट करते हैं वो सब की वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी है, पर मैं आपको ये दिखा रही हूँ। देखिए जो ये गुलाब है ना, ये उन्होंने जो नीचे जहाँ पर ग्राफ्ट किया हुआ है वो काफ़ी ऊपर ग्राफ्ट किया हुआ है, इसको आपने नीचे तक दबाना होता है। अब मैं जो हूँ इसे केवल आठ इंच के पॉट में लगा रही हूँ, इसकी वजह से इसका ग्राफ्टिंग पोर्शन ज़्यादा ही ऊपर है। अब जब होगा क्या, हवा चलेगी जब, तो इसका नीचे से ग्राफ्टिंग पोर्शन टूटने का डर रहता है। तो इसका आप लगभग यहाँ तक दबाए, दबाने की कोशिश कीजिए। मैं जब इसको एक साल या डेढ़ साल बाद रिपोर्ट करूँगी तब मैं इसको यहाँ तक दबा दूँगी। अभी तो ये छोटा है तो ज़्यादा हैवी ब्रांचेस भी नहीं निकलेंगी। और एक चीज़ और, इसमें फूल का लालच बिल्कुल नहीं करना है। ट्रांसफ़र करने के तुरंत बाद अच्छे से अपने प्रूनर को सैनिटाइज़ करने के बाद आपने उसका फूल काट देना है, क्योंकि इसकी अभी जड़ें इस्टेब्लिश होने दें। इसकी जड़ों को मैंने बिल्कुल भी नहीं छेड़ा है, आपने देखा ही है, थोड़ा सा ही उसको हटाया था और ये एक बार में ही कट जाना चाहिए। मेरा प्रूनर थोड़ा सा ख़राब होने लगा है अब ये, लेकिन आपने कोशिश ये करनी है ये एक बार में ही कट जाए। और उस पर फंजीसाइड लगाना आपने बहुत ज़रूरी है। जहाँ पर गुलाब का फूल निकला होता है उससे तीन पत्ते छोड़कर जहाँ पर पांच पत्ते निकलने लगते हैं उसके नॉड एरिया से आप उसे ऊपर से काट दीजिए तो नीचे से उसमें नई ब्रांचेस आने लगती है। फूल का आप लालच करेंगे तो उसमें फिर नई नई ग्रोथ नहीं आएंगी। पहले इसको जड़ें इस्टेब्लिश करने दीजिए, उसके बाद ये प्लांट जो है बहुत ही आसानी से रिकवर कर जाता है। ये कुछ सैपलिंग मैं पहले भी लाई थी। ये देखिए ये डॉग फ्लावर है लंबा वाला, ये जो है ये स्टॉक है, ये फ्लॉक्स है, एलाइसम है और ये जो है एस्टर है, ये सीजियंथस है, ये मैं पहली बार लाई हूँ। और ये साल्विया है और यहाँ पर जिरेनियम है। इन सब की मिट्टी मैंने तैयार करके रखी थी। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से इतनी इतनी सैपलिंग्स अगर आप लाते हैं, उसको लाने का तरीका भी आपको दिखा रही हूँ आराम से। आप देखिए मेरे एक्चुअल में एक हाथ में कैमरा है तो कुछ वो थोड़ा बहुत हिल जाएगा, लेकिन मैं आपको एक दो प्लांट लगाकर दिखाती हूँ, उसके बाद मैं लगाकर आपसे मिलूँगी। तो जब भी आप ये प्लांट लाएँ, सैपलिंग लाएँ, क्योंकि इनमें रूट्स बनी होती हैं, एक तो ये चीज़ का ध्यान रखें। अगर नहीं बनी हुई है तो आप इनको लाकर ऐसे ही किसी पॉट में डाल दें, जब रूट बन जाए तब आप इसको ट्रांसफ़र कीजिए। और ये देखिए इस तरीके से मैंने सेट कर लिया है। पीछे तीन मैं डॉग फ्लावर लगाऊंगी, आगे दो मैंने फ्लॉक्स लिए हैं और इधर इधर साइड में एक एक मैं एलाइसम लगाऊंगी। इस तरीके से कुछ मैंने सोचा है। चौबीस इंच का लेकर आई थी मैं ये वाला पॉट। या तो आप इसको डायरेक्ट इसके कटोरी के साथ ही लगा दें जो इसकी नेट पॉट आती है, लेकिन मैं जो हूँ इसको नेट पॉट से निकाल कर लगाई हूँ। अगर आप बिगनर हैं तो आप इसको नेट पॉट के साथ ही लगा दें, इनकी जड़ें ज़्यादा मोटी नहीं होती है, आराम से ये प्लांट जो है सर्वाइव कर जाता है। लेकिन मैं जो हूँ नेट पॉट निकाल कर लगा रही हूँ क्योंकि आ, मैंने ये जो है सैपलिंग्स मैंने दो साल पहले भी ऐसे ही लगाई थी, बहुत ही आराम से ये चल जाती हैं। और इस तरीके से आपने डाल देना है। एक हाथ में कैमरा तो थोड़ा ठीक से नहीं हो पा रहा है। देखिए यहाँ पर दिखाती हूँ, इस तरीके से आप निकाल कर और इस तरीके से इसको डाल के नीचे से दबा दीजिए ताकि नीचे एरिएशन रहे ना रहे। उसके बाद आपने इसमें कुछ नहीं करना है, मिट्टी को गीला पहले से ही करके रख ले, दो तीन दिन पहले बना कर रख ले और मिट्टी गीली अच्छे से कर ले, उसके बाद इसको डालकर छोड़ ले। हाँ एक चीज़ का ध्यान रखें क्योंकि ये छोटे छोटे सैपलिंग्स हैं, बच्चे हैं और आपने ये काम जो है शाम में ही करना है, दिन में ये काम बिल्कुल ना करें, धूप में ये जो है प्लांट हमारे मर सकते हैं। शाम में करेंगे तो इनको सेटल होने का टाइम मिल जाएगा। देखिए सभी प्लांट को मैंने repot कर लिया है। जेरेनियम इस बार मैंने केवल छः इंच के पॉट में लगाए हैं क्योंकि आठ इंच के पॉट को रखने के लिए मेरे पास कोई स्पेस नहीं बन, मिल पा रही थी। तो ये देखिए स्टॉक प्लांट, इसमें मैं एक पर्पल वाला एलाइसम और लगाऊँगी। <clears throat> मैंने इस बार ये Pansy इसमें लगा दी है और ये जो मेरे पुराने घर में मटके बचे थे इनमें भी सब में मैं Pansy ही लगाऊँगी। मिट्टी ख़त्म हो गई है तो मिट्टी लाकर नए प्लांट फिर से लगाऊँगी। यहाँ पर पूरा साल्विया और एक एक एलाइसम लगा है। कुछ सैपलिंग्स को जो है मैंने अपने जो परमानेंट प्लांट होते हैं जो डोरमेंसी में चले जाते हैं उनके नीचे लगा दिया है। ऐसे ही थोड़ा देख रही हूँ क्योंकि जब मैं विंटर गार्डन बनाती हूँ तो उस टाइम पर वो जो एरिया होता है पूरा खाली हो जाता है और नए गमले उसके आगे मैं रखना नहीं चाहती हूँ। तो उन्हीं में मैंने देखिए जैसे चंपा का प्लांट है इसमें नीचे जेरेनियम लगा दिया है, यहाँ पर साल्विया लगा दिया है। ये सब डोरमेंसी में चले जाएंगे। यहाँ पर पूरा Dianthus लगा हुआ है तीन चार गमलों में, फिर Dog flower लगा हुआ है छोटा वाला जो आता है। इस तरीके से कोशिश कर रही हूँ कि ये किस तरीके से सर्वाइव करेगा। अगर ये अच्छे से सर्वाइव हो जाता है तो मैं नेक्स्ट ईयर ऐसे ही इनको भी भर दिया करूँगी। यहाँ पर वर्बीना एक में लगाया है और ये मैं गुडेशिया के दो प्लांट लेकर आई हूँ। देखती हूँ, मैं पहली बार इसको ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पर सोच रही हूँ इम्पेशेंस लगा दूँ क्योंकि सर्दियों में यहाँ पर थोड़ी सी धूप शाम एक दो बजे के बाद आती है और हल्की धूप आती है, तो देखती हूँ यहाँ पर इम्पेशेंस लगा।
छोटे छोटे सैपलिंग्स की जो है थोड़ी सी केयर ज़्यादा होती है और अगर आपको इनको डायरेक्ट पॉट में नहीं लगाना है, जैसे मैंने डायरेक्ट पॉट में ही लगा दिया है, तो आप जो छोटे छोटे डिस्पोजल वाले कप्स आते हैं आप उनको इसमें ट्रांसफ़र करके फिर अपने पॉट में लगा सकते हैं। वो बिल्कुल आपके ऐसे हो जाएंगे जैसे आप जो है बने बनाए छोटे छोटे प्लांट लाकर लगाते हैं। ये सैपलिंग्स मुझे कोई कोई छः छः रुपये की, कोई पंद्रह रुपये की और डहेलिया की जो है वो बारह रुपये की इस तरीके से मिली है। इनमें से कोई भी ज़्यादा सैपलिंग मुझे पंद्रह रुपये से ऊपर की नहीं मिली है। तो आप भी चाहें तो सैपलिंग्स लाकर लगा सकते हैं, अदरवाइज़ प्लांट भी लाकर लगा सकते हैं जो कि बीस पच्चीस रुपये में नर्सरी पर इस टाइम बहुत ईजीली मिल जाएंगे। आशा करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.